हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका RAJAN SINGH SCIENCE CLASSES channel पर। और आज के इस वीडियो के अंतर्गत जो है हम लोग कंप्लीट स्टडी करने वाले हैं कि जो हमारा Plasma मेम्ब्रेन के जो fluid mosaic मॉडल है उसका कंप्लीट स्टडी करने वाले हैं। साथ ही साथ इसके जो भी वर्क्स हैं, फंक्शंस हैं, कार्य हैं, उसके जो है कंप्लीट हम लोग इस वीडियो के अंतर्गत स्टडी करने वाले हैं। ये आपको B.Sc Zoology फ़र्स्ट ईयर के सिलेबस में जो है स्टडी करना है कि Plasma मेम्ब्रेन के जो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल है उसका वर्णन कीजिए तथा इसके कार्यों का उल्लेख कीजिए। आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि जो हमारा Plasma मेम्ब्रेन है उसके fluid mosaic मॉडल जो है उसका वर्णन करना है तथा इसका जो भी फंक्शंस है, कार्य है, उसको यहाँ पर जो है आपको उल्लेख करना है। तो आइए हम लोग सबसे पहले जानते हैं कि Plasma कला का जीव द्रव्य झिल्ली, ठीक है। तो बताते चले कि इस चैनल पर आपको B.Sc Zoology and B.Sc botany जो है first year, second year and third year तीनों का जो है सिलेबस इस चैनल पर कवर कराया जाता है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं, B.Sc Zoology कर रहे हैं या B.Sc बॉटनी कर रहे हैं, तो कृपया आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि जब B.Sc से जुड़ा हुआ बॉटनी या जूलॉजी का वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप ही के पास जाए, ठीक है। चलिए हम लोग अब जानते हैं कि Plasma कला का जीव द्रव्य झिल्ली, ठीक है। तो सभी कोशिकाओं की सतह पर एक कोशिका कला या Plasma कला या जीव द्रव्य झिल्ली पाई जाती है। यद्यपि सभी कोशिकाओं में यह कला सजीव बाहरी सीमा का निर्धारण करती है, तथापि पौधे की कोशिकाओं में सामान्यतः इस Plasma कला के बाहर एक अतिरिक्त भित्ति होती है। क्या होती है? तो एक अतिरिक्त भित्ति होती है। सी नागेली एवं सी केमर, ठीक है, दो साइंटिस्ट हैं आपके, सी नागेली एवं सी केमर द्वारा 1855 में इस कला को जो है कोशिका कला नाम दिया गया। क्या नाम दिया गया? तो कोशिका कला जो है नाम दिया गया। Plasma कला की संरचना के विभिन्न मॉडल। तो आइए हम लोग जानते हैं कि जो भी हमारा Plasma कला है उसके संरचना के जो विभिन्न मॉडल हैं उसको हम लोग जानते हैं। तो देख सकते हैं लिखा भी गया है यहाँ पर कि Plasma कला की संरचना के विभिन्न मॉडल। तो Plasma कला की संरचना की व्याख्या हेतु विभिन्न मॉडल प्रस्तुत किए गए हैं। इनमें से कुछ प्रमुख मॉडलों का संक्षिप्त विवरण इस खंड में प्रस्तुत है। पहला जो है वह है लिपिड तथा लिपिड द्विपरत मॉडल। क्या मॉडल का नाम क्या है? ए नंबर में जो है लिपिड तथा लिपिड द्विपरत मॉडल। Plasma कलाओं का विलगन संभव होने से पूर्व Plasma कला की संरचना के लिए केवल अप्रत्यक्ष ज्ञान ही उपलब्ध था। ओवरटन ने 1902 में यह विचार प्रस्तुत किया कि Plasma कला लिपिड की एक पतली परत की बनी होती है। उनका यह निष्कर्ष इस गुण पर आधारित था कि लिपिड में घुलनशील सभी पदार्थ वर्णात्मक रूप से इन कलाओं से होकर गुजर सकते हैं। इसके पश्चात 1926 में गार्टेर, एक साइंटिस्ट हैं, गार्टेर तथा ग्रैंडल ने जो है सुझाव दिया कि Plasma कला लिपिड अणुओं की दोहरी परत की बनी होती है। इन प्रयोगों व सुझावों से ही कला संरचना के अध्ययन के लिए अन्य मॉडलों का जो है आधार बना। बी नंबर है हमारा प्रोटीन लिपिड द्विपरत, ठीक है, प्रोटीन लिपिड द्विपरत प्रोटीन तथा एकांक कला मॉडल। तो आइए इसको हम लोग जानते हैं। तो गार्टेर तथा ग्रैंडल के लिपिड द्विपरत मॉडल को उस समय रूपांतरित करना पड़ा जब कोशिका कलाओं की पृष्ठ तनाव तनाव के अध्ययन से यह पता चला कि यह पृष्ठ तनाव केवल लिपिड से बनी कृत्रिम कलाओं से पृष्ठ तनाव से बहुत कम था। इससे यह आभास मिला कि कलाओं की संरचना में लिपिड के अतिरिक्त प्रोटीन भी पाई जा पाई जानी चाहिए। क्या पाई जानी चाहिए? तो इससे आभास मिला कि कलाओं की संरचना में लिपिड के अतिरिक्त प्रोटीन भी पाई जानी चाहिए। तो B.Sc Zoology में जो है हम लोग बहुत सारा चीज़ स्टडी कर लिए हैं। आ, अगर आप इस चैनल पर नए हैं, आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक ज़रूर देखिए। बीच में थोड़ा बहुत अगर आप लोगों को बोरिंग फील हो रहा होगा तो मैं बता दूं कि इस चैनल पर जो भी कंटेंट आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं B.Sc Zoology के, B.Sc बॉटनी के और साथ ही बीएससी से जुड़े हुए जो भी इंफॉर्मेशन होते हैं सबसे पहले इस चैनल पर आपको उपलब्ध होते हैं। अगर अभी अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा जो है आपके मित्रगण हैं या जो आपके रिलेटिव्स हैं जो बीएससी कर रहे हैं उन तक जो है इस चैनल का लिंक जो है फॉरवर्ड कीजिए ताकि उनका भी जो है हेल्प हो सके बीएससी करने में और उनका भी ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सके, ठीक है। और इस चैनल के प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियो पड़े हुए हैं B.Sc Zoology and B.Sc botany से जुड़े हुए। आप उस वीडियोज़ को देख करके अपने स्टडी में हेल्प ले सकते हैं, आपको काफ़ी हेल्प होगा। तो यहाँ पर हम लोग स्टडी कर रहे हैं जो वह हम हम लोग क्या स्टडी कर रहे हैं, तो Plasma मेम्ब्रेन के fluid mosaic मॉडल का वर्णन कीजिए था। इसका जो भी हम हम लोग का जो कार्य है उसका उल्लेख करना है। तो हम लोग स्टडी करते हुए पहुंच चुके हैं आ, कि इसमें जो भी Plasma कला की संरचना के जो विभिन्न मॉडल है उसको हम लोग देख रहे थे। तो हम लोग पहले देख लिए कि लिपिड तथा लिपिड द्विपरत मॉडल। अब बी नंबर जो मॉडल है हम लोग का, प्रोटीन लिपिड द्विपरत प्रोटीन तथा एकांक कला मॉडल, तो इस मॉडल को हम लोग देख रहे हैं। तो आइए एक बार और इसको जानते हैं हम लोग। तो गार्टेर तथा ग्रैंडल, नाम याद रखेंगे, गार्टेर हैं तथा ग्रैंडल के लिपिड द्विपरत मॉडल को आ, उस समय रूपांतरित करना पड़ा जब कोशिका की कलाओं के पृष्ठ तनाव के अध्ययन से यह पता चला कि यह पृष्ठ तनाव केवल लिपिड से बनी कृत्रिम कलाओं से पृष्ठ तनाव से बहुत कम था। इससे यह आभास मिला, क्या मिला? तो आभास मिला कि कलाओं की संरचना में लिपिड के अतिरिक्त प्रोटीन भी पाई जानी चाहिए। वह मॉडल, यह मॉडल जो है अनेक वर्षों तक लोकप्रिय बना रहा। क्या बना रहा? अनेक वर्षों तक जो है पॉपुलर बना रहा, लोकप्रिय बना रहा। इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी, जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का बाद में, ठीक है, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के बाद में यह भी पता चला कि प्लाज्मा कला की मोटाई जो है वह छः नैनोमीटर से दस नैनोमीटर तक हो सकती है। कितने नैनोमीटर? तो प्लाज्मा कला की जो मोटाई है वह सिक्स नैनोमीटर से टेन नैनोमीटर तक हो सकती है। और दो आसन कोशिकाओं की कलाओं के बीच की दूरी इलेवन टू फिफ्टीन नैनोमीटर होती है, मतलब ग्यारह से पंद्रह नैनोमीटर जो है वह हमारी होती है। तो हम लोग प्लाज्मा कला का जो, जो भी दो ठो संरचना के विभिन्न मॉडल है, जैसे लिपिड तथा लिपिड द्विपरत मॉडल, इसको जान गए हम लोग। प्रोटीन लिपिड द्विपरत प्रोटीन तथा एकांक कला मॉडल जो है इसको हम लोग जान गए। और सी नंबर एक है तरल मोजेक मॉडल। तो आइए तरल मोजेक मॉडल जो है हम लोग का आ, उसको हम लोग जानें। तो देख सकते हैं हमारा जो प्लाज्मा कला है उसकी संरचना के जो विभिन्न मॉडल हैं, तो फर्स्ट नंबर मॉडल जान गए, सेकंड नंबर मॉडल जान गए। अब सी नंबर जो मॉडल है वह है मतलब थर्ड नंबर कहिए या सी नंबर, तरल मोजेक मॉडल है। तो प्लाज्मा कला के विषय में हमारा वर्तमान ज्ञान जो है वह रासायनिक विश्लेषण और जैव भौतिकी गुणधर्मों के अध्ययन से प्राप्त आंकड़ों पर आधारित है। किसके आंकड़ों पर आधारित है? तो रासायनिक विश्लेषण और जैव भौतिकी गुणधर्मों के अध्ययन से प्राप्त आंकड़ों पर आधारित है। इन आंकड़ों द्वारा प्लाज्मा कला में मुख्य अवयवों के गठन को और अच्छी प्रकार समझा है। क्या किया है? तो मुख्य इस प्लाज्मा कला में जो मुख्य अवयव हैं, का उसके कंपोनेंट्स हैं, उसके गठन को जो है और अच्छी प्रकार समझा है। प्लाज्मा कला के विषय में प्रमुख धारणा एक तरल मोजेक मॉडल के रूप में सिंगर व निकोलसन द्वारा प्रस्तुत की गई थी। किसके द्वारा प्रस्तुत की गई थी? तो दो साइंटिस्ट हैं, सिंगर व निकलसन, उनके द्वारा प्रस्तुत की गई थी। क्या प्रस्तुत की गई थी? तो प्लाज्मा कला के विषय में प्रमुख धारणा एक तरल मोजेक मॉडल के रूप में सिंगर व निकलसन द्वारा जो है प्रस्तुत की गई थी। इस मॉडल में यह माना गया कि पहला, लिपिड और आंतरिक प्रोटीन एक मोजेक व्यवस्था में पाई जाती है। जो हमारा लिपिड है और आंतरिक प्रोटीन है वो कैसे पाई जाती है? तो एक मोजेक व्यवस्था में पाई जाती है।
सेकेंड नंबर, जैविक कलाएं जो होती है वह अर्ध तरल होती है। कैसी होती है? तो अर्ध तरल होती है, जिससे जो है लिपिड एवं आंतरिक प्रोटीनर जो है द्विपरत के अंदर ही अंदर गति क्षम्य बनी रहती है। क्या बनी रहती है? तो जिससे लिपिड एवं आंतरिक प्रोटीनर जो है द्विपरत के अंदर ही अंदर गति क्षम्य बनी रहती है। अगला है कि इस मॉडल में तरलता की धारणा से यह अर्थ है कि कला के अवयव जो होते हैं अर्थात लिपिड, प्रोटीन और ओलिगोसैकेराइड जो होते हैं असहसंयोगी अंतःक्रियाओं द्वारा जो है अपनी अपनी स्थिति में बने रहते हैं। यह धारणा या सत्यता के बल पर आधारित है कि अवयव बिना किसी बाढ़ को तोड़े ही घोलकों अथवा अपमार्जकों द्वारा जो है परिक्षिप्त हो सकते हैं। इससे इस मोज़ेक मॉडल जिससे यह विदित है कि आंतरिक प्रोटीन एक सतत लिपिड द्विपरत में अधिक या कम अंतर्निर्विष्ट जो है रहती है। यह प्रोटीन कला की दोनों सतहों पर एक जलीय घोलक के संपर्क में हो सकती है। विलगित लाल रक्ताणु धोष्टों में 8.0 नैनोमीटर व्यास वाले कण एक बड़ी मात्रा में देखे जाते हैं जो लिपिड द्विपरत में धसी प्रोटीन होती है। वर्तमान में किए गए अनेक प्रयोगों से तरल मोज़ेक मॉडल की पुष्टि हुई है और ऐसा विश्वास किया जाता है। क्या किया जाता है? तो ऐसा विश्वास किया जाता है कि यह मॉडल जो है अब अनेक वर्षों तक जो है स्वीकार्य होगा। तो हम लोगों ने जान लिया कि जो भी हमारा Plasma कला है उसकी संरचना के जो विभिन्न मॉडल थे उसको हम लोगों ने जान लिया। पहला मॉडल था लिपिड तथा लिपिड द्विपरत मॉडल, दूसरा मॉडल था प्रोटीन लिपिड द्विपरत प्रोटीन तथा एकांक कला मॉडल, और तीसरा था तरल मोज़ेक मॉडल। आप लोग इस वीडियो को पीछे करके देखेंगे तो भी आप लोगों को पता चल जाएगा कि कौन-कौन से मॉडल हम लोग स्टडी किए हैं। ठीक है, अब आइए हम लोग जानते हैं कोशिका कला की गतिकी। क्या टॉपिक है? कोशिका कला की गतिकी। उसके बाद Plasma कला के प्रकार जो है वो हम लोग जान लेंगे तो इस क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट होगा, क्योंकि क्वेश्चन था ही कि जो हमारा Plasma मेम्ब्रेन है उसके fluid mosaic model का वर्णन करना था, जिसको हम लोगों ने वर्णन कर दिया है, और इसके कार्य का उल्लेख करना था। तब हम लोग कार्य तक भी पहुंच चुके हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग जो हमारा कोशिका कला की गतिकी है, चूँकि यहाँ पर कोशिका हिंदी में गलत लिखा है, तो कोशिका कला की जो गतिकी है उसको जानते हैं। तो कला में लिपिड और प्रोटीनों का जो है ऊपर बताया गया संगठन अस्थायी न होकर लचीला होता है। कैसा होता है? अस्थायी न होकर के संगठन जो है अस्थायी न होकर लचीला होता है। इसका लचीलापन लिपिडों या प्रोटीनों के कारण ही होता है। किसके कारण होता है? तो लिपिडों या प्रोटीनों, प्रोटीनों के कारण ही होता है। लिपिडों की गतिशीलता फर्स्ट उनकी पूंछों की संतृप्तता और सेकंड परिवेश ताप पर निर्भर करती है।
लिपिड का काफ़ी भाग असंतृप्त होता है, जिससे द्विपरत का द्रवणांक स्तनधारी जंतुओं के शारीरिक तापमान से कम होता है। इस प्रकार एक तरल द्विपरत बन जाती है जिसमें लिपिडों को पूंछ स्वतंत्र रूप से गतिशील रहती है। क्या रहती है? तो जिसमें जो है लिपिडों के पूंछ जो है वह स्वतंत्र रूप से गतिशील रहती है। तो चलिए अब हम लोग इस क्वेश्चंस का जो आ, पूछा गया था कि Plasma मेम्ब्रेन के fluid mosaic model का वर्णन कीजिए तथा इसके कार्य का उल्लेख कीजिए। तो आइए हम लोग जो प्लाज्मा कला है उसके कार्य को जानते हैं, तब हम लोग का इस क्वेश्चन का आंसर जो है कंप्लीट होगा। यहाँ से कलर भी चेंज कर लेते हैं हम लोग, ठीक है, येलो रख लेते हैं, तो हमारा येलो कलर हो गया। तो प्लाज्मा कला के कार्य जो है इसको हम लोग जानते हैं। तो प्लाज्मा कला या जीव द्रव्य झिल्ली विविध कार्य करती है। कैसे कार्य करती है? तो विविध कार्य करती है, मतलब अलग अलग कार्य करती है। इसके कार्यों की भिन्नता इसकी संरचना की भिन्नता में प्रतिबिंबित होती है। क्या हो प्रतिबिंबित होती है? तो इसके कार्यों की भिन्नता जो है इसकी संरचना की भिन्नता में जो है प्रतिबिंबित होती है। यह कोशिका में अर्थ पारगम्यता, कोशिका में जो है अर्थ अर्ध पारगम्यता, पुनः शोषण, उत्सर्जन एवं स्रवण क्रियाओं पर नियंत्रण करती है। इस प्रकार के कार्य से ही पौधों में क्या होता है? तो अवपक और कोशिका भित्ति के अनेक पदार्थों का निर्माण होता है। क्या होता है? हमारा पौधों में अवपक और कोशिका भित्ति के अनेक पदार्थों का जो है निर्माण होता है। अतः प्लाज्मा कला जो हमारा कोशिका है उसमें अंदर कोशी में कोशिका में अंदर आने वाले कई जगहों पर जो है आ, कुछ कुछ मिसिंग कर दिया है, तो उसको आप लोग मैनेज कर लेंगे। कोशिका हो गया यहाँ पर, कोशिका में अंदर आने वाले एवं उससे बाहर जाने वाले पदार्थों के परिवहन के लिए एक वर्णात्मक मार्ग का कार्य करती है। यह कोशिका के आकार और सक्रियता पर नियंत्रण करती है। इन प्रकार्यों के अतिरिक्त प्लाज्मा कला का मुख्य योगदान कोशिका अभिज्ञान में भी है। किसमें है? तो हमारा कोशिका अभिज्ञान में भी है। तो चलिए फाइनली इस वीडियो के अंतर्गत हम लोग जो हमारा Plasma मेम्ब्रेन है, तो Plasma मेम्ब्रेन के हम लोग fluid mosaic model जो है उसको हम लोग जान गए हैं, ठीक है। और उसका जो भी कार्य था उसको हम लोग जान गए हैं, उल्लेख कर लिए हैं, और fluid mosaic model जो था उसको हम लोगों ने वर्णन कर लिया है। तो फाइनली ये B.Sc Zoology first year में ये टॉपिक्स आपको स्टडी करने हैं और वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, वो भी first year B.Sc Zoology first year में स्टडी करना है। साथ चलिए तो हम लोग कंप्लीट स्टडी हो गया हम लोग का Plasma मेम्ब्रेन का fluid mosaic model और उसका जो भी कार्य है उसका हम लोगों ने उल्लेख कर लिया। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और बेल आइकन को प्रेस नहीं किए हैं तो कृपया जल्द से जल्द इस चैनल को जो है आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आपको जो है इस चैनल के माध्यम से बहुत ज़्यादा आपको जो है आपके बीएससी में हेल्प मिलने वाला है। इस चैनल के प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियोज पड़े हुए हैं जिसको देख करके आप अपने B S C Zoology and botany के जो आप कर रहे हैं उसमें एग्जामिनेशन में आपको काफ़ी हेल्प होगा, क्योंकि सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस सारे जो है और जो भी आपका सिलेबस है B.Sc Zoology एंड बॉटनी का सारे जो है कंटेंट आपके प्लेलिस्ट में पड़े हुए हैं, वहाँ पर आप जा करके देखिए, आपको बहुत सारे हेल्प मिलेंगे इस चैनल के माध्यम से। ठीक है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं फिर दोबारा कर रहा हूँ, और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि जब नए वीडियोज अपलोड हो तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप ही के पास आवे। और अगर आपको और किसी अदर्स टॉपिक्स या उससे रिलेटेड वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, उसका वीडियो जो है इस चैनल पर अपलोड कर दिया जाएगा। ठीक है, चलिए, thanks for watching this video. फिर मिलते हैं हम लोग अगले नेक्स्ट वीडियो में।